Hey what's up guys, welcome to my channel the car man. Renault Kiger जो कि रेनॉल्ट की तरफ से आने वाला एक माइक्रो एसयूवी है। आज की इस वीडियो में हम लोग इसी गाड़ी से रिलेटेड एक इशू देखने वाले हैं, जहां पर एक आठ महीने पुराना Renault kiger ऑलरेडी तीन बार ब्रेकडाउन हो चुका है। ये इंसिडेंट होता है श्रेयस राजाध्यक्षा सर के साथ में। उन्होंने 2022 में अपनी Renault Kiger R X Z dual tone variant खरीदा था, जो कि इस गाड़ी का टॉप मॉडल है। पहला इंसिडेंट होता है गाड़ी खरीदने का कुछ दिन बाद में, जब उन्होंने देखा कि गाड़ी का जो गियर बॉक्स है उसके साइड में से ऑयल लीकेज हो रहा है। ये देखने के बाद तुरंत उन्होंने रेनॉल्ट का सर्विस सेंटर पर कॉल किया और इन्फॉर्म भी कर दिया पूरा इंसिडेंट। और उनके साथ ये इंसिडेंट होता है रेनॉल्ट सर्विस से सिर्फ पाँच किमी दूर, मतलब सर्विस सेंटर से पाँच किमी दूर में उनका साथ ये इंसिडेंट होता है। और इन्फॉर्म करने का चार घंटा बाद रेनॉल्ट का आर एस ए आता है, रोड साइड असिस्टेंस। इसके बाद गाड़ी दो महीने लगभग ठीक ठाक ही चल रहा था, फिर से गाड़ी में एक प्रॉब्लम आता है। क्या होता है कि गाड़ी का जो एसी है वो ठीक से कूलिंग नहीं कर पा रहा था और गाड़ी ओवर हीट हो रहा था। इसके बारे में भी उन्होंने सर्विस सेंटर पर इन्फॉर्म किया तो सर्विस वाले ने बोला कि गाड़ी टर्बोचार्ज्ड है, इसीलिए गाड़ी में ये सब दिक्कतें, मतलब ये सब कॉमन है गाड़ी में। इसके अलावा तब और भी एक दिक्कत आता है, क्या होता है कि वो जब एक रेस्टोरेंट से वापस आ रहे होते हैं तब रेस्टोरेंट में उन्होंने गाड़ी स्टार्ट किया तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था, गाड़ी टोटली ऑफ था, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा था, प्रॉब्लम हो रहा था। तो इसके बारे में उन्होंने सर्विस सेंटर पर कॉल किया और सर्विस वाले ने आर एस ए भेजा और गाड़ी सर्विस सेंटर पर चला गया। उसके ठीक चार दिन बाद सर्विस सेंटर वाले ने बोला कि गाड़ी का जो फ्यूल पंप है वो डैमेज हो चुका है। सिर्फ छः महीने पुराना Renault kiger में फ्यूल पंप डैमेज हो चुका है। ये सुनकर उनका मतलब दिमाग ख़राब हो गया और फिर उन सर्विस वाले ने बोला कि गाड़ी वारंटी पर ही ये फ्यूल पंप चेंज हो जाएगा, तो कोई बात नहीं चिंता करने का। ये सब तो मिट गया। फिर होता है और एक मेन प्रॉब्लम जो होता है थर्ड इशू उनके साथ। क्या होता है कि फ्यूल पंप चेंज करने का सिर्फ सात दिन बाद जब वो रात की एक बजे अपनी फैमिली और वो आ रहे थे हाईवे पर एक फ्रेंड के घर से, तब रात को एक बजे मिड हाईवे पर उनका गाड़ी ब्रेकडाउन हो जाता है। और फिर वो आर एस ए को फिर से कॉल करता है रेनॉल्ट का। आर एस ए वाले गाड़ी वापस ले जाते हैं सर्विस सेंटर पर और सर्विस सेंटर पर जाने के बाद वो लोगों ने बोला कि गाड़ी का जो फ्यूल पंप है उसमें फिर से इशू आ गया, क्योंकि गाइस फ्यूल पंप फिट करने के टाइम वो लूज़ हो गया था थोड़ा, इसीलिए ये इशू हो गया है। तो गाइस आप यहाँ पर देख ही सकते हैं कि सिर्फ आठ महीने पुराना Renault kiger के साथ कैसे कैसे इशूज़ आ रहे हैं। सिर्फ आठ महीने ही हुआ है और गाड़ी के साथ तीन मेजर मेजर प्रॉब्लम हो चुका है। मालिक जो है वो गाड़ी को लेकर बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो चुके हैं, क्योंकि गाइस हर किसी का अलग अलग काम रहता है। काम के बीच में अगर गाड़ी ऐसे प्रॉब्लम करे, हर कोई चाहता है कि उनका गाड़ी रिलायबल हो। गाड़ी में ऐसे अगर प्रॉब्लम आ जाए काम के बीच में तो बहुत ज़्यादा दिमाग ख़राब हो जाता है। तो रेनॉल्ट वाले प्लीज़ अपनी सर्विस सेंटर को ठीक ठाक करें, मतलब सर्विस वाले को बोले कि ठीक से काम करने के लिए, और रेनॉल्ट वाले का आफ्टर सेल सर्विस भी थोड़ा ठीक होना चाहिए इंडिया में। बात बाकी आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर से वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट्स करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके उस बेल आइकन को दबा देना, क्योंकि ऑटोमोबाइल से रिलेटेड ऐसे ही बहुत सारा इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स आपको हमारे इस चैनल पर ही मिलता रहेगा। जय हिंद, जय भारत।